हेला दोस्तों इस समय राजिस्तान ही नहीं पूरा भारत बर्ष बारी बारिश बाड़ भुषकलन पाड़ों के खिसकने से होने वाली तबाई की दर्दनाक तस्विरे रोजाना हमारे सामने आ रही हैं कोटा संबाग में भी पिछले कुछ दिनों से लगाता भारी बारिश होने के कारण गांदी सागर डेम लगबग फुल हो चुका है इस बांद से रोजाना लाखों क्यूशेक पानी छोड़ा जा रहा है इसी वज़े से कोटा बेराज से भी पिछले दिनों ग्यारा गेट खोल कर दो लाख से अधिक क्यूशेक पानी छोड़ा गया दोस्तों पानी की निकासी के इस बव्वे नजारे को देखने के लिए आज हम आएं कोटा बेराज डेम पर और आप देख रहे हैं यहां पर किस तरह लोगों की भीड हो रही है मैंने देखा है दोस्तों वन अजारा दोजाग उन्निस का जब कोटा में बारी बारिश होने के कारण बार की स्थिती पेदा हो गई थी और लगातार 16 गेटों को खोल कर पानी की निकासी के इस तब कोटा की निचली बस्तियों में और आसपास के गाउं टापू बन गए थ उससे होने वाली तबाई और गरीब जनता की जन धन की हानी का घिर्दे विदारक मंजर देखतर रोंगते खड़े हो जाते हैं इसलिए आने वाले समय में यदि बारी बारिश होती है तो पुर्शाशन को और NDRF को निचली बस्तियों में रहने वाले लोगों को अलर्ट कर करके उन्हें सुरक्षित इस्तान पर भेजने की विवस्ता करने हो जाते हैं इसलिए लोगों को ऐसे इस्तानों पर जाने से बचना चाहिए जहां पर हाथसा होने की संभावना रहती है जैसा कि आप देख रहे हैं यहां चंबल नदी के दोनों किनारों पर चंबल रिवर्ट फ्रंट प्रोजेक्ट का कार है बड़ी तेजी से चल रहा है और पिछले जिनों जब यहां पर 11 गेट खोल कर पानी की निकासी की गई थी तब दो जैसी भी मशीने भी बह गई थी ज हमारे वीडियो को लाइक परें ड्क करें उर चैनल को सब्सक्राइब करें अबटे को दबा लें अने वाली बीडियो कीम आपको सबसे पहले मिल सके आप है कि इतना के लिए आप से फिर किसी नए वीडियो में मुलाकात हो कि तब तक के लिए जय इन जय भारत आपका बहुत बहुत धन्यवाद